ओम स्रीयने साइड अमद दोफ्तों आप सभी का एक और नहीं ताज़ा वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करते हैं आज के वीडियो में सरासी वाले जातकों के लिए बहुत इंपोर्टन बहुत इंखास और बहुत ही महत्पुन होने वाला है क्योंकि 36 करोण देवी देव हैं आपके वियवार ब्यवसांगे में व nota कor siwn वालर को सभी कि अवाले हैं माता राणि का सच्छे वक्त sarà बहुत वेवसे हैं मत्रों हमेश वाले जियाक जीवन का भ सक्षे बहुत हैं बैपपार बैवसाय में वड़तरी होंगे आपके सोचेवे आधिकतर कारे भी संपन्न होंगे मापापा का सवयोग प्राप्त होंगे तदहां आपको इस समय किसी नए कामकादु को करने के मुखे भी प्राप्त होंगे जो आपके लिए बहुत यूपयोगे और काफी खास रह मेसराशी के जात्कों के बार्वे भाव में गोचर, चंदर देव का ओ रहा है इनसे आपके मांचिक तनाव को यह बढ़ा सकता है। देखी जा सकती हैं। भवन तथा परियतन से जुड़े कारियों को आसानी से कर सकते हैं। और आर्थिक चिंताओं से भी आपको चुटकारा प्राप्त होंगी। आपके सुचने समझने और आपके एच्छा सकती में बढ़ोतरी करने के विशे समोके भी आपको फराप्त हो सकते हैं। पत्रों मेश रासी के जातकों के लिए आज के दिन बैपारिक लाब के स्थितियां परवल हो सकती हैं। समय आपके लिए अत्यनत ही सुब बना हुआ है। सो भागय में वर्दी होंगी। समझसाएं भी आपके दूर होंगी। आपके समाजिक शेत्र में विस्तार होगा, उपहार और समान का लाव भी आपको फराप्त होंगे। आपको अवस्य प्राप्त होंगे भवित्ते की योजिनाओं पर चर्चा कर सकते हैं और आपके जीबन में भी आपको सफलता हासिल हो सकती हैं आपके सूचने, समझने और अपने एक्षा सकती में बढ़ोतरी करने के विछस मौके भी आपको अवस्य है राप्त होंगे तथा मत्रों आपको बताना चाहेंगे यह समय आपके लिस्षु रहेगा आपके जीवर में आपको सफलता दिलाने हो सकता है आभुसन और सिंगार से समंदेत वैवसाईयों को लाब हो सकते हैं आर्थिक इस्तितियों में भी आपके उत्तम इस्तितियां देखी जा सकती हैं और आर्थिक इस्तितियां भी आपके उत्तम रहेंगी रुके विधन की प्राप्ति भी आसानी से आप कर सकते हैं तथा आपके किस्मत में भी बड़ा चमतकार होने वाला है अत्य दिख भाग दोड के कारण दैनिक दिंचरिया भी आपका अवविस्तित हो सकता है आप थोड़े प्रिसान हो सकते हैं ऐसे समय में आपको खान पान का ध्यान जरूर रखने होंगे आप अपने खान पान पर ध्यान अवस्ति रखने का प्रियास करें सुवे देव को जल म रोली मिलाकर अर्पित करें तथा हनुमान चलिशा का तीन बार पार आपके सभी कार्यों में सहायक सिद्ध होंगे मत्रों में सराशी के जातकों को बताना चाहेंगे कि अगर आपके जीवर में वैपार वैवसाय करियर लव लाइप में अगर आपको किसी प्रकार की जीवतें तकलिफों या समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है वैसे में अगर आप उन सभी समस्याओं को दूर करना चाहते हैं आप अपने जीवन के हर एक शित्र में कुछ अच्छा बदलाव करना चाहते हैं तो इसके लिए मातालक्ष्मी के किसी भी सुरूप के सामने म जो भी कमिया हैं जो भी आपके तकलिफे हैं जो भी आपके समस्याओं हैं कश्ट हैं जो भी आपके जीवन में तकलिफे हैं आप उन सारी के सारी बातों को मातालक्ष्मी के साथ जरूर सेर करें तथा मातालक्ष्मी को आप अपने जीवन में जो भी प्राप्त करना चाहते हैं जो भी आपके एक्षाएं हैं वो भी मातलक्षमी के साथ जरूर सेयर करें ऐसा करने से आपके जीवन में आपको खुशियों के प्राप्ति होंगे और आपको विशेश रूप से जो भी आप पाना चाहते हैं वो भी आप आसानी से प्राप्त कर सकते हैं कारी शेतर में जातकों को सहकर्मियों का सहयोग अवस्य फ्राप्त होंगे, आपके सहकर्मिय भी आपके हर शेतर में आपके मदद कर सकते हैं, आपका सहयोग कर सकते हैं, और सहायता भी आपको फ्राप्त होंगे, नए विचारों तथा योजनाओं के साथ आप अपने कारी सैली में बदलाव कर सकते हैं कार्यों को वहत्रिन तरीके से पूरा करने के आप अलग तरीके से डील कर सकते हैं यह समय मित्रों मेश रासी के जातकों के लिए काफिस सुब रहेंगे और आपको अविश्यकता के अनुसार कारिसेली में बदलाव करने के वहत्रिन मोके भी प्राप्त होंगे आप आपके सभी परियतनों को आपका पुर्ण सहयोग दे सकते हैं, संतान के भविष्टे के प्रते आप थोड़े से चिंतित रह सकते हैं, ऐसे में संतान के दायत्वों के पूर्ति करना आपके लिए आवज सकूँगे, परिवारे के श्तितियां भी आपके पक्ष में बनने रहे आपको लाब भे अवस्य फ्राप्त होंगे, लाब के स्थितियां भे आपके उत्तम रहेंगे, आपका स्वास्त भे पहले से काफे बहतर बना रहेगा। आपको लाब भे अवस्य फ्राप्त होंगे, आपके सुचने, समझने और आपके इच्छा सक्ती में बढ़ोतरी करने के विसे समोके भे आपको फ्राप्त हो सकते हैं, यसमें आपके जीवर में आपको सकरात्मों को रुच्छा बनाने के लिए आपका काफे सहीओ कर सकता है, ऐसे समय काफ योग, आप अपने जीवर को करने के लिए, जीवर को बहतर बनाने के लिए अवस्य करें, आप का दिन बहतर बने, इसके लिए कमें टरबॉक्स में, जैमा आता दे, अवस्य लिख आपका दिन से बहु मंगलकारी हो, जैमा विंदवासने.